अस्सलामुअलैकुम। आज हम बना रहे हैं बेसन का ढोकला, इंस्टेंट बनने वाला। इसके लिए हमें क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत लगेगी वो हम बता रहे हैं। हल्दी है एक पिंच, दो चम्मच रवा और नमक स्वाद अनुसार, एक चम्मच चीनी, एक कटोरी भर के बेसन और इनो और ना तेल, दो चम्मच तेल और पानी हस्ब ज़रूरत। इनो का एक पाउच लेना है छोटा वाला। हमने बेसन को छान दिया है, एक बाउल में हम बेसन को करेंगे और उसमें हम फिर अपना सामान जो डालते हैं वो दिखा रहे हैं। दो चम्मच हम सूजी भर के डालेंगे। सूजी डालने से ढोकला जो है बहुत दानेदार अच्छा बनता है। और हमने हल्दी डाली है एक पिंच। हल्दी ज़्यादा मत डालिए, अगर ज़्यादा डाल दी आपने तो ढोकला लाल हो जाएगा हमारा। एक पिंच हल्दी डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। दो चम्मच के करीब हमारा ये तेल है, वो तेल हमने इसमें डाल दिया। अच्छे से पोंछ के बाटी को डालना है, सब चीज़ साफ़ करना है। और इसमें हम डालेंगे अभी एक चम्मच हमारी ये चीनी है, हमने एक चम्मच अपनी चीनी डाल दी। आप पिसी हुई भी डाल सकते हैं, हमने साबुत डाली है, आप पिसी हुई भी डाल सकते हैं। इनको सबको अच्छे से हम मिला लेंगे पहले, फिर इसमें हम पानी डालते जाएंगे, थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे ताकि लम्स ना पड़े इसमें। और हम देखिए थोड़ा थोड़ा ही करके पानी हम इसमें डाल रहे हैं और फिर हम आपको ये दिखाएंगे कि कितना पतला रहना चाहिए, इतना थिक रहना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं। अब इसमें हमने इनो का पूरा पैकेट अपना डाल दिया और वो भी हमने इसमें मिला दिया। एकदम फ्लफी हो गया ये और इसका कलर चेंज हो गया। ये जल्दी जल्दी इसको मिलाना है, इसको टाइम ज़्यादा नहीं लगाना है और जल्दी से मिला के बर्तन में दूसरे में कर लेना है जिसमें आपको ढोकला बनाना है। देखिए इस बर्तन में हमने पहले से ऑलरेडी ऑयल लगा के रखा है, आप भी एक जिसमें बनाना है और उसमें बर्तन में ऑयल लगा लीजिए ताकि अंदर चिपके ना। और हमने भगोने में पानी भी गरम करने रख दिया है, हम वो भी दिखाएंगे अभी आपको। देखिए सब हमने ढोकले का पेस्ट इसमें कर लिया। पानी हमने एक गिलास पानी भगोने में डाल के और गरम कर लिया था और उसके अंदर स्टैंड रख के हमने इसको रख दिया। पानी पानी आपको पहले से ही गर्म करना है। देखिए अब हमारा 10 मिनट के बाद हमने इसको चेक करा, तेज़ आंच पे रखा 5 मिनट, 15-20 मिनट हमें हल्की आंच पे रखना है और चेक कर लेना है नाइफ़ से। अगर आपका नाइफ़ बिल्कुल साफ़ बाहर आ रहा है तो इसका मतलब रेडी है, हमारा रेडी बनके तैयार हो गया। अब इसका हम तड़का बना रहे हैं। हमने एक चम्मच तेल डाला है, ये वाला चम्मच, एक चम्मच भर के हम राई डालेंगे इसमें। जब वो कड़कने लगेगी तो इसमें हम kadipatta डालेंगे।
और हरी मिर्च डालेंगे। हरी मिर्च इसमें बहुत अच्छी लगती है, इसमें तीखा मीठा, खट्टा मीठा स्वाद आता है उसका। एक गिलास हमने इसमें, एक गिलास से कम, सॉरी, आधा गिलास हमने इसमें पानी डाला। और इसमें हम डालेंगे चार चम्मच के करीब चीनी डालेंगे। इसको चला देंगे हम और इसमें चार चम्मच, छोटे वाले चार चम्मच हमने चीनी डाली है। और इसको हिलाने के बाद इसमें एक नींबू हम निचोड़ देंगे। इससे जो है टेस्ट बहुत अच्छा आता है तड़के से और दाना घुल जाता है इसमें। ज़्यादा नहीं पकाना है, बस एक दो खौली लेना है। इससे खट्टा मीठा टेस्ट आता है। और मिर्ची ज़रूर आप डालिएगा, इससे जो है मिर्ची खाने में ढोकले के साथ बहुत टेस्टी लगती है। अगर चटनी नहीं भी है तो आप मिर्ची से खाएंगे तो तब भी अच्छा लगेगा। देखिए हमारा ये बन के रेडी हो गया है। अब हम ढोकला अपना निकाल रहे हैं। ढोकले की एजिस जो हैं हमने नाइफ से पहले ढीली कर ली हैं और फिर उसके बाद हम प्लेट में निकालेंगे। हमारा ढोकला बहुत अच्छा बन के जालीदार तैयार हुआ है। उस पलट लिया हमने, इसको आराम से पलटना है। देखिए कितना इसकी एकदम सॉफ्टनेस अलग ही नज़र आ रही है। बहुत सॉफ्ट बना है और इसकी जाली ऊपर से ही नज़र आ रही है। बहुत अच्छा बन के ये ढोकला तैयार हुआ है। अब इस पर हमने जो तड़का तैयार किया है वो थोड़ा गर्म ही इसके ऊपर डालना है ताकि वो अंदर तक चला जाए। ये होल होल से नज़र आ रहा है, जाली सी नज़र आ रही है, उसमें से सब अब्जॉर्ब कर लेगा अंदर को वो पानी। देखिए सारा पानी अपने अंदर अब्जॉर्ब कर लेगा। ये पूरा तड़के का पानी, आधा गिलास हमने पानी डाला था, वो हम आधा गिलास पूरा पानी इस पर हम डाल देंगे। आप ये ना सोचें कि ज़्यादा हो जाएगा, ज़्यादा नहीं होगा, ये सब अपने अंदर वो पी जाएगा। दो मिनट के अंदर वो सारा पी जाता है पानी। अभी देखिए हमने अपना तड़का पूरा इसके ऊपर पानी हमने डाल दिया। अब हम इसकी कटिंग करके आपको दिखाते हैं कि कैसा बन के रेडी हुआ है हमारा। अब हम इसकी कटिंग करते हैं। ये हमने बेसन का ढोकला बनाया है, मैं सूजी का भी ढोकला बनाती हूँ। अगर उसकी रेसिपी आपको चाहिए तो आप मुझे कमेंट्स करके बता सकते हैं, वो भी बहुत बेहतरीन बनता है, मैं वो भी आपको बनाकर दिखाऊंगी। इसी तरह से बनता है वो, थोड़ा सा अलग उसका है, वो भी मैं आपको बना के दिखा सकती हूँ। देखिए अब इसको हम कट कर लेते हैं। कट करने से दिखाइए कितना अच्छा बना है, मैं दिखाती हूँ कट करके आपको। एकदम सॉफ्ट है बिल्कुल। और पानी डालने से उसका जो खट्टा मीठा पानी हम बनाते हैं वो उससे और अच्छा हो जाता है। ये आप हरी चटनी से, लाल और ये मीठी चटनी जो होती है इससे आप खाएंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। अगर वो भी नहीं है तो आप ऐसे भी खाएंगे तो तब भी आपको टेस्टी लगेगा। ये हरी मिर्ची के साथ खाने में बहुत अच्छा लगता है। आप लोग इसे घर में बनाइए और खाइए और मुझे बताइए कमेंट्स करके कि कैसा बना है।
इंशाल्लाह आपको ज़रूर पसंद आएगा और ये सारे सामान घर में सबके होते हैं, कोई मुश्किल चीज़ नहीं है, बहुत आसान चीज़ है। देखिए, ये मेरा कितना सॉफ्ट बना है स्पंजी, उसकी जाली अलग ही नज़र आ रही है, एकदम अलग अलग उसकी जाली नज़र आ रही है। चलिए अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिए।